विद्यार्थियों, दीपावली अवकाश के बाद हम अपना अध्ययन वापस आज से सुचारू रूप से प्रारंभ करेंगे। अध्ययन प्रारंभ करने से पूर्व सबसे पहले दीपावली की आप सभी छात्रों को हार्दिक शुभकामनाएँ। आशा करता हूँ कि आप निरंतर यूट्यूब चैनल के माध्यम से अध्ययन को सुचारू रख रहे होंगे। आप लोग जब तक महाविद्यालय ओपन नहीं होते हैं, तब तक महाविद्यालय श्री प्रताप सिंह बारहठ राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय शाहपुरा के यूट्यूब चैनल तथा भूगोल विभाग के यूट्यूब चैनल के आपको उपलब्ध कराए गए लिंक के माध्यम से अपना अध्ययन निरंतर रूप से जारी रखें। पूर्व वीडियो में हमने अरावली पर्वत श्रृंखला के बारे में सामान्य जानकारी पर चर्चा करी थी तथा उत्तरी अरावली का हमने अध्ययन कर लिया था। आज हम उसकी अरावली के दो खंड, मध्य अरावली तथा दक्षिणी अरावली के बारे में चर्चा करेंगे। तो हम प्रारंभ करते हैं। देखिए, आप मुख्य अरावली की जब हम बात करते हैं तो मुख्य अरावली जो है वह सामान्य रूप से तीन भागों में विभाजित की जाती है। सबसे उत्तर का जो जयपुर अलवर का जो भाग है वो उत्तरी अरावली कहलाता है। उसके अजमेर ज़िले का जो मुख्य भाग है वह मध्य अरावली कहलाता है तथा राजसमंद, उदयपुर, सिरोही का जो भाग है वो दक्षिणी अरावली कहलाता है। तो हमने जयपुर और अलवर से संबंधित भाग का अध्ययन प्रारंभ कर लिया था। आज हम मध्य अरावली के नाम से अजमेर और जयपुर में कुछ भाग इसका जो आता है उसका अध्ययन करेंगे, जिसमें मुख्य विस्तार मध्य अरावली का मिलता है हमें अजमेर ज़िले में। सर्वाधिक महत्वपूर्ण जिला इसमें अगर बात करें तो वो अजमेर है। इस क्षेत्र में इसकी औसत ऊंचाई 550 मीटर मिलती है। अधिकतम चौड़ाई यहाँ 80 किलोमीटर मिलती है। अगर हम औसत चौड़ाई की बात करें इस मध्य अरावली खंड की तो मात्र 30 किलोमीटर मिलती है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि मध्य अरावली जो है वह अरावली का अजमेर ज़िले का एक सकरा भाग है, जिसकी चौड़ाई राजस्थान के सभी अरावली के खंडों में सबसे कम है। औसत चौड़ाई इसकी तीस किलोमीटर मिलती है। यहाँ का अगर उच्चतम शिखर की हम बात करें तो बीरम जी या मराई जी, जिसको जो कि टाटगढ़ क्षेत्र अजमेर में है, 934 मीटर मिलती है। तो मध्य अरावली का सबसे ऊंचा शिखर गौरम जी या मराई जी, टाटगढ़ क्षेत्र 934 मीटर। इसके अगर दूसरे उच्चतम शिखर की बात करें तो अजमेर के दक्षिण पश्चिम में एक तारागढ़ पहाड़ी है जो आठ सौ तिहत्तर मीटर ऊंची है। तो आज दूसरा जो उच्चतम शिखर है तारागढ़, वह आठ सौ तिहत्तर मीटर। तीसरे उच्चतम शिखर की हम बात करें तो ये अजमेर में ही नाग पहाड़ है, सात सौ पचानवे मीटर।
तारागढ़ के पश्चिम में एक सर्पिलाकार आकार में ये नाग पहाड़ी मिलती है और सर्पिलाकार आकार में होने के कारण इसका नाम नाग पहाड़ पड़ा है। मारवाड़ मैदान को मेवाड़ की उच्च प्रदेश से अलग करने वाली अजमेर की जो पहाड़ियाँ हैं, वह मेरवाड़ा पहाड़ियों के नाम से जानी जाती है। यह अजमेर शहर के समीपवर्ती भाग से एक समानांतर अनुक्रम में कुकरा से प्रारंभ होकर अजमेर ज़िले की अंतिम सीमा राजसमंद की ओर अजमेर ज़िले की अंतिम सीमा तक फैली हुई है। इन पहाड़ियों का ढाल तीव्र है, प्रबल है, खड़ा ढाल है तथा प्रपाती, जिसको झरने नुमा रूप में आप समझ सकते हैं। तो ये जो पहाड़ियाँ हैं, इनका ढाल तीव्र और प्रपाती है। मध्य अरावली में अजमेर ज़िले की ब्यावर तहसील में चार मुख्य ज़िले मिलते हैं, चार मुख्य दर्रे मिलते हैं। उन दर्रों की हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण दर्रा है एक बर दर्रा। ये अजमेर से जोधपुर पाली के लिए मार्ग उपलब्ध कराता है, सबसे महत्वपूर्ण दर्रा है ये बर दर्रा। दूसरा शिवपुर घाट, सुरा घाट और परबेरिया, ये चार महत्वपूर्ण दर्रे हैं जो मध्य अरावली के हैं। दर्रे की सामान्य रूप से अगर हम बात करें तो पहाड़ियों के मध्य तंग हिस्सा होता है, दो पहाड़ियों के मध्य एक तंग हिस्सा या मार्ग होता है जिससे एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी की ओर जाया जा सकता है या दो पहाड़ियों के मध्य का तंग रास्ता दर्रा कहलाता है। और दक्षिणी अरावली में ही इन दर्रों को हम नाल कहते हैं। तो ध्यान रखना है, दक्षिण अरावली में जब हम बात करेंगे तो वहाँ दर्रों के आगे नाल लिखा हुआ आता है, वो होता दर्रा ही है। और दर्रा क्या होता है? एक तंग हिस्सा या सकड़ा मार्ग जो होता है उसे हम दर्रा कहते हैं। अब हम बात करते हैं दक्षिणी अरावली की। ये अरावली का सबसे मुख्य भाग, महत्वपूर्ण भाग है। महत्वपूर्ण भाग इस सेंस में है क्योंकि अरावली की अगर जब हम बात करते हैं तो हम सीधा सीधा कल्पना में जो पहाड़ियाँ और जो वन संसाधन है उनकी बात देखेंगे तो दक्षिणी अरावली में हमें सबसे प्रमुखता के साथ ही मिलते हैं। दक्षिणी अरावली के अगर पहले विस्तार की बात कर लेते हैं तो राजसमंद, उदयपुर और सिरोही, ये तीन महत्वपूर्ण जिले हैं, राजसमंद, उदयपुर और सिरोही। इसके अलावा डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, भीलवाड़ा का जो कुछ भाग है उसमें भी विस्तार के रूप में या शाखा के रूप में दक्षिणी अरावली का विस्तार मिलता है। दक्षिणी अरावली अरावली पर्वतीय प्रदेश का सबसे ऊंचा भाग है। इसकी सर्वाधिक ऊंचाई सिरोही में मिलती है। सर्वाधिक चौड़ाई और विस्तार की बात करें तो ये उदयपुर जिले में मिलता है। दक्षिणी अरावली को हम अध्ययन की दृष्टि से दो भागों में विभाजित करते हैं और दो भागों में विभाजित करते हैं, उन दो भागों का नामकरण करते हैं तो सिरोही की पहाड़ियाँ या आबू पर्वत खंड, क्योंकि ये महत्वपूर्ण पहाड़ी है, सबसे ऊंचा पहाड़ी खंड है सिरोही की पहाड़ियाँ या आबू पर्वत खंड। दूसरा है मेवाड़ पहाड़ियाँ, जिसमें उदयपुर और राजसमंद की पहाड़ियाँ सम्मिलित होती है। तो हम सबसे पहले आबू पर्वत खंड की बात कर लेते हैं, क्योंकि आबू पर्वत खंड एक महत्वपूर्ण भाग है जो कि पर्यटन की दृष्टि से हमारे राजस्थान का एक आधार स्तंभ है।
आबू पर्वत राजस्थान का सबसे ऊंचा भाग है। इसकी ऊंचाई, औसत ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 1200 मीटर है। आबू पर्वत खंड जो है वो ग्रेनाइट से निर्मित एक विशाल बैथोलिथ के रूप में 19 किलोमीटर लंबा और 8 किलोमीटर चौड़ा पर्वतीय भाग है। अब यहाँ एक शब्द आया है बैथोलिथ। बैथोलिथ का मतलब होता है कि जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो ज्वालामुखी उद्गार की प्रक्रिया में आंतरिक स्थलाकृति और बाह्य स्थलाकृतियाँ बनती है। उसमें एक आंतरिक स्थलाकृति जो सुदूर भूगर्भ में भीतर होती है वह एक विशाल ग्रेनाइट निर्मित आकृति होती है, वो बैथोलिथ कहलाती है। यही जब ये भूगर्भ के भीतर आंतरिक स्थलाकृति का उदाहरण होती है, लेकिन समय के साथ साथ जब विभिन्न प्रक्रियाओं के द्वारा अपरदन होता है और अपरदन होने के कारण ऊपरी जो सतह है वो अपरदित हो जाती है, तो नीचे का जो ये बैथोलिथ वाला कठोरतम भूभाग है यह सतह पर अनावृत हो जाता है। चूँकि अरावली का जो निर्माण है वो प्रीकैम्ब्रियन काल में हुआ था और प्रीकैम्ब्रियन काल की जब हम बात करते हैं तो पृथ्वी के निर्माण के समय से है, तो लगभग 4.5 अरब वर्ष से लेकर अब वर्तमान समय तक जो विभिन्न कालक्रम में पृथ्वी का पर विभिन्न अपरदनकारी कारकों ने काम किया है, उससे ये जो बैथोलिथ जो कभी भविष्य में भूतकाल में एक आंतरिक स्थलाकृति के रूप में था, आज हमारे सामने उभर कर एक सतही स्थलाकृति के रूप में आ गया और एक विशाल बैथोलिथ के रूप में है। और भविष्य में अगर बात करेंगे तो हो सकता है धीरे धीरे ये भाग और अपरदन की प्रक्रियाओं के साथ क्षीण होता चला जाएगा। तो आबू पर्वत खंड पर जो जो है वो एक ग्रेनाइट से निर्मित विशाल बैथोलिथ माना जाता है, जिसकी लंबाई 19 किलोमीटर और चौड़ाई 8 किलोमीटर है। आबू पर्वत खंड का सबसे ऊंचे शिखर है वो आप सब जानते ही हैं, गुरु शिखर 1722 मीटर है, सिरोही जिले में। इस शिखर को कर्नल जेम्स टॉड ने संतों का शिखर कहा था और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आता है कि गुरु शिखर को संतों का शिखर किस विद्वान ने कहा था, तो आपको ध्यान रखना है कर्नल जेम्स टॉड ने। कर्नल जेम्स टॉड वही व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी annals and antiquities of Rajasthan. इसका अन्य जो नाम है वो गुरु माथा, गुरु शिखर माउंट एवरेस्ट और नीलगिरी पहाड़ियों में, जो नीलगिरी पहाड़ियों में सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी और दोदामेटा के मध्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। अर्थात भारत में उत्तरी जो पर्वत चोटी है वहाँ से अगर हम बात करें तो वहाँ से लेकर दक्षिण में अर्थात हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट जो है उसकी जो भौगोलिक स्थिति है वो नेपाल में है, ठीक है। तो जो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, ठीक है। और नीलगिरी पहाड़ियों में जो अनाईमुडी और दोदाबेटा चोटी है, अगर इन दोनों के मध्य की हम बात करें और मध्य भारत में बात करें तो मध्य भारत में राजस्थान में जो गुरु शिखर है वही सबसे ऊँची चोटी आती है। अगर हम बात करें कि हिमालय की चोटियों को छोड़कर, हिमालय की चोटियों को छोड़कर दक्षिण में भारत के भौगोलिक क्षेत्र के अंदर अंदर हिमालय की पर्वत चोटियों के अलावा और दोदा बेटा के मध्य इस संपूर्ण भारत में सबसे ऊँचा पर्वत शिखर कौन सा है इन दोनों के मध्य, तो गुरु शिखर आता है। आबू पर्वतखंड में टॉड रॉक और नान रॉक नामक चट्टानी समूह मिलता है। यहाँ सबसे ऊंचाई पर स्थित झील जिसका नाम है नक्की झील, जो कि पर्यटकों को आकर्षित करती है। सबसे नीची झील की अगर आपको ध्यान रखना है तो बालोतरा में पचभद्रा झील है। राजस्थान का सबसे ऊंचाई पर स्थित जो पठार है वह है उड़िया पठार 1360 मीटर, दूसरा बोराट का पठार 1225 मीटर। सिरोही के पश्चिमी भाग में आबू सिरोही श्रेणी के रूप में जो जसवंतपुरा पर्वतीय क्षेत्र डोर डोरा पर्वतीय क्षेत्र है उसकी ऊंचाई आठ सौ उनसत्तर मीटर मिलती है। जसवंतपुरा पर्वतीय क्षेत्र के पश्चिम में जालोर व सिवाना की पहाड़ियाँ मिलती है। जालोर पर्वतीय क्षेत्र में सबसे ऊँची चोटी इसराना भाकर है जिसकी ऊंचाई आठ सौ उनचालीस मीटर मिलती है। दूसरी चोटी जो हमें मिलती है वो रोजा भाकर सात सौ तीस मीटर है। तीसरी चोटी जारोला पहाड़ पाँच सौ अट्ठासी मीटर है। यहाँ एक नोट परीक्षाओं में पूछा जाता है जिसको ध्यान रखना है कि सिरोही के पश्चिमी भाग और जालोर जिले में तीव्र ढाल युक्त उबड़ खाबड़ पहाड़ियाँ क्या कहलाती है, तो उनके लिए हम एक शब्द का इस्तेमाल करते हैं भाकर। भाकर जो है वो सिरोही के पश्चिमी भाग और जालोर जिले की तीव्र ढाल युक्त पहाड़ियाँ भाकर कहलाती है। सिवाना पर्वतीय क्षेत्र में गोलाकार पहाड़ियाँ छप्पन पहाड़ियों का एक समूह मिलता है जिसे हम छप्पन की पहाड़ियाँ कहते हैं। तो आपको देखो छप्पन का मैदान जो है वो हमारा प्रतापगढ़ में है, माही नदी के क्षेत्र में, जबकि छप्पन की जो पहाड़ियाँ हैं वो सिवाना पर्वतीय क्षेत्र में गोलाकार पहाड़ियों के रूप में पाई जाती है। यह पर्वतीय क्षेत्र जो है वो प्रसिद्ध जैन स्थल नाकोड़ा भैरव के नाम से भी प्रसिद्ध है। अब दूसरा दक्षिणी अरावली में अगर हम मेवाड़ पहाड़ियों की बात करें तो मेवाड़ पहाड़ियों के अंतर्गत आप देखिए उदयपुर और राजसमंद जिले में गोगुंदा कुंभलगढ़ के मध्य 1225 मीटर ऊंचाई का एक बोराट का पठार मिलता है, सबसे महत्वपूर्ण है ये। जयसमंद के पूर्व में 325 मीटर से 650 मीटर के मध्य एक लासड़िया का पठार मिलता है। तो आपको देखिए मेवाड़ की पहाड़ियों में उदयपुर और राजसमंद के मध्य अर्थात गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य 1225 मीटर ऊंचाई का बोराट का पठार। जयसमंद के पूर्व में 325 से 650 मीटर ऊंचाई के मध्य एक लासड़िया का पठार तथा उदयपुर शहर के चारों ओर एक पहाड़ियाँ से घिरा हुआ तस्वीरनुमा बेसिन जो मिलता है उसे हम गिरवा कहते हैं।
उदयपुर राजसमंद पहाड़ियों की सबसे ऊंची जो चोटी है उसका नाम है जरगा, जिसकी ऊंचाई चौदह सौ इकतीस मीटर मिलती है। इस मेवाड़ पहाड़ी क्षेत्र में जो प्रमुख दर्रे हैं उन्हें नाल कहा जाता है। उन प्रमुख दर्रों की बात करें तो जो सबसे प्रमुख दर्रा है वो है झीलवा की नाल या पगलिया नाल। झीलवा की नाल या पगलिया नाल जो है वो राजसमंद में है। मारवाड़ से मेवाड़ को जोड़ता है पाली को उदयपुर से, अर्थात पाली जिले को उदयपुर से और मारवाड़ से मेवाड़ को मार्ग इसी झीलवा की नाल से जाता है। दूसरा हाथीगुड़ा की नाल उदयपुर और राजसमंद की सीमा पर है। ये नाल कुंभलगढ़ किले के निकट है और उदयपुर की ओर इससे मार्ग मिलता है। देसुर की नाल पाली में है। चौथा हल्दी घाटी व दिवेर का दर्रा जो है उदयपुर में है। पांचवा गौरम घाट दर्रा जो नाल राजसमंद में है। कामली घाट राजसमंद में है। राजस्थान में अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक दर्रे या नाल कहाँ मिलते हैं तो उसका जो आंसर है वो आएगा राजसमंद। यहाँ की अगर हम प्रमुख चोटियों की बात करें तो आप देखिए सबसे प्रमुख चोटी गुरु शिखर सिरोही में 1722 मीटर ऊंची, दूसरी शेर सिरोही में पंद्रह मीटर, तीसरी देलवाड़ा सिरोही 1442 मीटर, जरगा उदयपुर 1431 मीटर, अचलगढ़ सिरोही 1380 मीटर, फिर आबू सिरोही बारह सौ पचानवे मीटर, फिर कुंभलगढ़ राजसमंद बारह सौ चौबीस मीटर, धोनिया डूंगर उदयपुर बारह सौ तिरासी मीटर, ऋषिकेश सिरोही एक हज़ार सत्रह मीटर, कमलनाथ उदयपुर एक हज़ार एक मीटर, सज्जनगढ़ उदयपुर नौ सौ अड़तीस मीटर, सायरा जिला उदयपुर नौ सौ मीटर, लीलागढ़ उदयपुर आठ सौ चौहत्तर मीटर, नागपानी उदयपुर आठ सौ सड़सठ मीटर, गोगुंदा उदयपुर आठ सौ चालीस मीटर, कोटड़ा उदयपुर चार सौ पचास मीटर तथा ऋषभदेव जिला उदयपुर चार सौ मीटर। ये प्रमुख चोटियाँ हैं। आप इनको अलग से नोट करके आप मानचित्र पर भी अंकित करके अपना याद कर सकते हैं और इनमें एक क्रम प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी मैंने इसमें फैक्ट्स का समावेश किया है, क्योंकि आजकल बच्चे महाविद्यालय शिक्षा के साथ साथ सीधा प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी भी करना चाहते हैं, तो उन्हें दो अलग अलग स्थानों पर अपनी सूचना एकत्रित करने के स्थान पर एक ही प्लेटफॉर्म पर दोनों तरह की जानकारी उपलब्ध हो जाए। इस प्रयास के साथ आपको तथ्यों, राजस्थान का भूगोल में तथ्यों को भी यहाँ उपलब्ध कराया गया है। धन्यवाद।